मैं महात्मा गांधी की तरहें सादगी से जीवन जीती हूँ मैं एसी, वाशिंग मशीन, फ्रिज का इस्तेमाल नहीं करती मैं पुराने कपड़े पहनती हूँ और मैं शाका हारी भी हूँ उन्हें गांधी के आदर्शों के बारे में बताया और कहा कि गांधी कहते थे कि सच्चाई को सिर्फ काव्यात्मक तरीके से ही व्यक्त किया जा सकता है इन बातों ने हम पर गहरा प्रभाब डाला और हमने गांधी के बारे में और जानने का निर्ने किया मैं बच्चों को सिखाती हूँ कि वो हर जीव को प्यार करें वो गाउं के लिए अच्छा काम करें गुडाई कठा करें अगर लोग अकेले हैं तो वो उनके घरों में उनसे मिलने जाए एक दिन जब मैंने अहिंसा और गांधी के बारे में बात करनी शुरू की तो लोगों ने मुझसे कहा कि मैं बहुत आदर्श्वादी हूँ और चीन में ऐसा नहीं हो सकता चीन में गांधी के बारे में बहुत कम जानकारी है भारत की तरहें चीन में भी कई लोग अहिंसा पर गांधी से सहमत नहीं है मैंने अपना जीवन इस स्कूल को समर्पित कर दिया है लेकिन मेरा सपना है कि मैं एक बार भारत ज़रूर जाओं